यह हैं दुनिया का सबसे खतरनाग रास्ता जान पर खेल कर इससे गुजरते हैं लोग इस पूरे रास्ते में कई खतरनाग पुल और चाहाई भी पड़ती है माउंट हुआसंग जाने वाले रास्ते में एक छोटी सी गलती भी इंसान को मौत तक ले जा सकती है चीन में माउंट हुआसंग चीनी लोगों का पवित्र धर्म अस्तल है ये चीन में मौझूद बाच पवित्र धर्म अस्तलों में से एक है जो एक परवत पर मौजूद है लोग यहां मौजूद मंदिर के दर्शन करने के लिए यहां जान पर खेल गर यहां पहुँचते है माउंट हुआंसगन तक जाने वाले रास्ते को दुनिया के सबसे खतरनाग रास्तों में एक माना जाता है इस पूरे रास्ते में कई खतरनाग पुल और चड़ाई भी पड़ती है माउंट हुआंसगन तक जाने वाले रास्ते में एक छोटी सी गलती भी इंसान को मौद तक ले जा सकती है इसके इतने खतरनाग होने के बावजोद भी टूरिस्ट यहां भारी संख्या में घूमने आते हैं यहां लोग खतरनाग बिरिट से होकर गुजरते हैं यहां सीधी खड़ी चटानों पर जंजीरों के सहारे लकडी के पट्रे लगा कर रास्ते तयार किये गए हैं लोग अपनी जान हतेली पर रखकर यहां पर चड़ाई करते हैं माउंट से गिरने पर 7000 फुट नीचे किसी बॉड़ी का मिलना बहुत ही मुस्किल है माउंट यह माउंट उन्हें 5 पहाडियों का हिस्सा है जिनकी आकरती फूल की तरह दिखती है यहां हर साल इस पर चड़ते हुए 100 से ज्यादा लोगों की मौत भी हो जाती है फिर भी यहां टूरिश्ट की संख्या में कोई कमी नहीं आई है माउंट हाइकिंग के लिए मसहूर हर दिन यहां 100 से ज्यादा लोग आते है क्या आपको पता है एक ऐसी अवरत जो 4 किलो चावल कुछी मिनट में खा जाती है तो आज हम बात करेंगे एक छीनी महिला के बारे में छीन में ज्यादा तर लोग तो सामान तोर पर चावल को सौक से खाते हैं लेकिन इन दिनों वहां एक लड़की की चावल खाने की मातरा और उसमें लगने वाला वक्त लोगों को हैरानी की सबब बन गया है बताया जा रहा है कि वह एक लड़की 4 किलो चावल कुछी मिनट में खा जाती है चावल को एक प्रशित भोच पडार्थ माना जाता है बहुत से देशों में चावल को लोग बेहत सौक से खाते हैं और इन्ही देशों में एक है चीन चीन में ज़्यादतर लोग तो आसामान तोर पर चावल को सौक से खाते हैं लेकिन इन दिनों वहाँ एक लड़की की चावल खाने की मात्रा और उसमें लगने वाला वक्त लोगों की हैरानी का सबब बना हुआ है बताया जा रहा है कि वहाँ एक लड़की चार किलो चावल कुछी मिनट में खा जाती है चार किलो चावलो को कुछी मिनट में खा कर समाप्त कर देने वाले चीनी लड़की काफी फेमस हो रही है चावल को अत्यदिक मात्रा में खाने वाले इस लड़की का नाम मीजीवन है यह लड़की एक प्रोग्राम में आई हुई थी जहां पर उसने 4 किलो चावल कुछी समय में अकेले खा कर खत्म कर दिया इस लड़की के इस कारणामे से सभी लोग चकित थे यह लड़की बरतमान में सोसल मीडिया पर काफी फिमस हो रही है इस लड़की का फोटो और वीडियो काफी वाइरल हो रहा है दोस्तों क्या आपको कहा जाए कि एक सेकेंड में एक सेरेमिक टाइल्स को आप अपनी मुक्के से तोड़ सकते हो तो आप सोचने पर मजबूर हो जाओगे तो हम बात करेंगे एक लड़की के बारे में जिसकी उम्र महच 13 ही साल है इन्होंने 84 मिनट में 84 टाइल्स को तोड़ कर वर्ड रिकॉर्ट हासिल कर लिया है तेलंगाना की कराटे में ब्लैक बेल्ट की सोरी गणा संतोसनी ने 84 सेकेंड में 84 सेरेमिक टाइल्स को तोड़ कर 31 मई को विस्ट रिकॉर्ट बना लिया है तेलंगाना की एक की सोरी ने एक कमाल कर दिया है जिसका मुक्का बहुत ही दमदार है लगातार 5-6 महिने की कड़ी मेहनत करने के बाद गणा संतोसनी ने जीनियस बुक अप वर्ड रिकार्ड में अपना नाम दर्ज करवा लिया है इस लड़की ने महज 3 साल की उम्र में भी कराटे सीखना सुरू कर दिया था और इन्होंने अस्थापना दिवस के आउसर पर इन्हें सम्मानित किया गया है तो फ्रेंट्स अगर इस वीडियो को आपने लाइक ना किया हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और फ्रेंट्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ नए इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ तक तक के लिए धन्यवाद दोस्तों जय हिंद